स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel exam warriors में। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं पटवार भर्ती परीक्षा 2021 के provisional list के बारे में। तो वे सभी कैंडिडेट जिन्हें provisional list का इंतज़ार था उनके लिए provisional list जारी कर दी गई थी, जिनमें कि उन्हें एक डेट दे दी गई है जो है 16 जून, और 16 जून तक उन्हें अपने डॉक्यूमेंट जिनमें भी कमी रह गई है उन्हें कंप्लीट करवाना है। यानी कि इन सभी अभ्यर्थियों को इनके डॉक्यूमेंट जहाँ पर भी कमी रही है उन्हें कंप्लीट कराना है। अगर वो ऐसा नहीं करा पाते हैं तो उन्हें एक तरीके से नॉट एलिजिबल घोषित कर दिया जाएगा और उन्हें फाइनल रिजल्ट यानी फाइनल सिलेक्शन में शामिल नहीं किया जाएगा। तो अभी तक बात इतनी है कि 16 जून को इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है और इसके पश्चात एक तरीके से एक फाइनल रिजल्ट जारी होगा जिसमें कि उन कैंडिडेट को भी अब शामिल कर लिया जाएगा जो अब provisional list वालों के स्थान पर आएंगे। यानी कि जो कैंडिडेट provisional list में पास नहीं हो पाएंगे, यानी कि जो नॉट एलिजिबल हो जाएंगे, उनके स्थान पर अब कई अन्य अभ्यर्थियों को भी चयनित किया जाएगा। यानी कि अब पहली बार में तो जो है कट ऑफ कम होने के चांस हैं, क्योंकि जो बोर्ड है वो एक साथ ही 5610 अभ्यर्थियों की ट्रेनिंग स्टार्ट करेगा। ऐसा नहीं होगा कि अभी कुछ अभ्यर्थियों की ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगी और बाकी जो कुछ पद बच गए हैं उनके लिए ट्रेनिंग बाद में स्टार्ट होगी, ऐसा नहीं होगा। ट्रेनिंग जो है सभी की एक साथ स्टार्ट होगी, एक साथ उन्हें ज्वाइनिंग दी जाएगी। जो कैंडिडेट ज्वाइन नहीं करेंगे उनके स्थान पर फिर waiting list निकाली जाएगी। यानी कि अभी जो है 16 जून को आपकी provisional list वालों का वेरिफिकेशन होगा। उसके बाद जितने भी अभ्यर्थी यहाँ से हट जाते हैं, यानी कि यहाँ से नॉट एलिजिबल हो जाते हैं, तो उनके स्थान पर फिर उन कैंडिडेट को शामिल किया जाएगा जिनके डॉक्यूमेंट पूरे हैं लेकिन उनके कट ऑफ से नंबर थोड़े कम हैं। यानी कि वे अभ्यर्थी जिनके कट ऑफ से कुछ नंबर कम हैं उनके चांस बनते हैं कि उन्हें पहली ज्वाइनिंग लिस्ट में शामिल कर लिया जाएगा, यानी कि जो पहली लिस्ट है उसमें उन्हें शामिल कर लिया जाएगा और उन्हें भी बाकी अभ्यर्थियों के साथ ही ज्वाइनिंग दी जाएगी। तो अब अगर हम बात करें कि 16 जून तक ये provisional list के वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाते हैं, तो इसके बाद जो है आपका ज्वाइनिंग नोटिस आने वाले 10 से 15 दिनों में, यानी कि जून के अंत तक आपका ज्वाइनिंग नोटिस जारी हो जाएगा, जिसमें कि आपका नाम होगा, आपके नाम के आगे आपका जो भी आपके डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट होगा वो भी दिया जाएगा, उसमें कि आपको किस ज़िले में अलॉटमेंट या किस ज़िले में आपकी ज्वाइनिंग और ट्रेनिंग होनी है। तो ये नोटिस आपका जून के अंत तक संभावित है कि आ सकता है। पूरे चांस भी हैं कि ये जून के अंत तक आपका ज्वाइनिंग नोटिस आ जाएगा। आपकी जो ज्वाइनिंग मिलेगी वो जुलाई में मिलेगी, क्योंकि एक बार नोटिस जारी होने के लगभग 10 से 15 दिन में आपकी ज्वाइनिंग दे दी जाती है। यानी कि आपको एक डेट दे दी जाएगी, मान लीजिए 15 जुलाई आपको डेट दी जाती है कि 15 जुलाई तक आपको ज्वाइन कर लेना है, यानी कि आपकी जो ज्वाइनिंग की डेट है वो जुलाई के महीने में आ जाएगी। इसके बाद अगर हम बात करें, अगर ज्वाइनिंग जुलाई के महीने में कंप्लीट हो जाती है तो इसके पश्चात जो पहली waiting list है उसको आने में लगभग 4 महीने का समय लग जाता है। यानी कि आप कम से कम मानिए 4 महीने का समय लग जाएगा, क्योंकि जो ज्वाइनिंग होगी जुलाई में इसमें कई कैंडिडेट ऐसे होंगे जो ज्वाइन नहीं करेंगे क्योंकि वो किसी और भर्ती में ज्वाइन कर चुके होंगे। तो इसलिए जो है यहाँ पर सीटें खाली रह जाएगी। इसके पश्चात बोर्ड के द्वारा जितने भी जो डिस्ट्रिक्ट है उनमें से जो भी सीटें खाली रह गई है वहाँ से उन सीटों की संख्या या जो भी है उसका विवरण मांगा जाएगा। इसके पश्चात जो इनके पास दूसरी लिस्ट होती है जिसमें कि waiting list वाले कैंडिडेट होते हैं, इन्हें यहाँ से सेलेक्ट करके इन पदों के लिए आमंत्रित किया जाएगा। इसमें से भी कई ऐसे अभ्यर्थी होंगे जो ज्वाइन नहीं करेंगे, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि वीडियो का जो वीडियो मेंस इसका एग्जाम होने वाला है, इसके अलावा कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर का भी एग्जाम होने वाला है, तो ये दोनों भर्ती जो है नवंबर तक कंप्लीट हो जाएगी। तो कई ऐसे अभ्यर्थी होंगे waiting list वाले भी जो यहाँ से दूसरी भर्तियों में चले जाएंगे, यानी कि उनमें वो ज्वाइन कर लेंगे। तो इस प्रकार से पहली waiting list आएगी, उसके पश्चात भी कुछ ज्वाइन नहीं करेंगे तो आपकी सेकेंड waiting list आएगी। यानी कि लास्ट तक बात इतनी है कि जिनके भी कट ऑफ से लगभग दो से तीन नंबर कम है तो उनका एक तरीके से यहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा waiting list में भी। ऐसा इसलिए है क्योंकि पिछली जो भर्तियाँ हुई है उनमें भी ऐसा ही देखा गया है और ऐसा चलता आ रहा है। तो इस भर्ती में भी ऐसा होगा कि अगर आपके कट ऑफ से दो से तीन नंबर कम है तो आप एक तरीके से waiting list में ज़रूर सेलेक्ट हो जाएंगे, यानी कि waiting list से आप एक तरीके से ज्वाइनिंग तक चले जाएंगे। ठीक है, ऐसा क्यों होगा? क्योंकि कई ऐसी भर्तियाँ जो कंप्लीट होने वाली है। सबसे बड़ी भर्ती है वो वीडियो मेंस की है जो कि नवंबर तक आपकी कंप्लीट हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर एक ही दिन पेपर हो रहा है, इसमें कोई शिफ्ट का नहीं है कि अलग अलग शिफ्ट में पेपर होगा, फिर वही कोर्ट केस चलेंगे, नॉर्मलाइजेशन को लेकर कोर्ट केस होगा, ऐसी चीज़ें नहीं होगी। यहाँ पर एक ही जो है शिफ्ट में आपका एग्जाम हो रहा है, तो यहाँ पर ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा वीडियो की भर्ती कंप्लीट होने में। नवंबर से पहले पहले आपकी ये भर्ती कंप्लीट हो जाएगी। तो कई ऐसे अभ्यर्थी होंगे जो कि waiting list में शामिल हैं, वो सब वीडियो में जाएंगे, तो यहाँ पर जो है पद फिर भी रिक्त रह जाएंगे। ठीक है, तो इस प्रकार waiting list निकलेगी और ये क्लियर होते जाएंगे। तो लगभग जिनके भी कट ऑफ से दो से तीन नंबर कम है उनका सिलेक्शन यहाँ पर होने के चांस पूरे हैं। तो आपकी जो ज्वाइनिंग है वो आपको जुलाई में मिल जाएगी। जो भी कैंडिडेट फाइनली सेलेक्ट होंगे पाँच हज़ार छः सौ दस, उन्हें ज्वाइनिंग दे दी जाएगी जुलाई में। और इसके बाद अगर हम बात करें तो जो waiting list है पहली वो आपके नवंबर में आ सकती है। लगभग चार महीने का समय लग जाता है, तो आपके नवंबर में जो है आपकी waiting list आने के पूरे चांस रहते हैं। तो ये था हमारा VIDEO। कई अभ्यर्थियों ने कहा था ऐसा VIDEO बनाने के लिए, तो शायद उनके लिए जानकारी पर्याप्त होगी। अगर आपको VIDEO अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you. जय हिंद, जय भारत।